दन्यवाद सभबतिजी जी अपनी पार्टी को भी धन्यवाद देता हूँ पिछले धाई दिनों से जो अब विश्वास प्रस्ताव पे जो चर्चा हो रही है उसमें विपक्ष केवल और केवल मनिवपूर पे उन्हें बात करी है इससे एक बात तो स्पश्च होती है कि इनके इनके दस साल और हमारे नौ वर्ष इनके दस साल के अंदर घोटालों की लाइन लग गई थी लेकिन इनके सरकार के एक भी मंत्राले के खिलाब एक शब्द नहीं या काई सिर्फ मनिवपूर की बात करी है आज ये चर्चा इस बात की भी होनी चाहिए जो जो बूल जड़ है ये बार बार मनिवपूर की बात करते हैं ये ये भी बोलते हैं कि हम वहाँ पर गए थे कुछ लोगों से मिलने के लिए एक वी आईपी विजिट इन की हुई थी यहाँ पर एजेंसियों की खबर भी है और मैं अपने विपक्षियों को ये भी बताना चाहता हूँ कि सदन में कुछ ऐसे भी लोग है जिनोंने मनिवपूर का एक एक नाला एक एक पहाड़ी के ओपर ऑपर आपरेशन्स भी करे वे हैं मनिपूर की जो जिम्मेदारी नौर्थ इस्ट के अंदर जो पिछले 40 साल से जो हिंसा चल रही है उसकी जिम्मेदारी कॉंग्रेस की है ये कश्मीर के अंदर जो हो रहा है उसकी जिम्मेदारी कॉंग्रेस की है उसी तरह पंजाब के अंदर भी जो मिलिटेंसी हुई है उस का लेकिन मूर्खता का आत्म विश्वास सर्वों पर ही होता है जो इनों नहीं दिखाया आज आज इसी मूर्खता का विश्वास इनों ने दिखाया है मोधी सरकार के खिलाब अविश्वास तपस्ता वलाकर मूर्खता इसलिए भी क्योंकि इनों ने अविश्वास और अवि के लिए प्रदान मंतरी मोदी जी ने पिछले नौ वर्ष में उससे कई गुना विकास करके दिखाया है मैं सीधे क्योंकि समय कम है मैं सीधे आता हूँ जो ये बार बार बात करते हैं देश को तोड़ने की जोड़ने की इन्होंने एक यात्रा भी निकाली भारत जोड़ो यात्रा करके मैं 2008 में बीजिंग उलम्पिक्स के अंदर वहाँ पर था और हमें ख़बर लगी कि साब सोनिया गांदी जी राहूल गांदी जी आपसे मिलने आ रहे हैं ये हमसे मिलने वहाँ पर नहीं आए थे और नहीं कोई मुलाकात हुई क्योंकि इनकी ठालिया तो कम्युनिस पार्टी ऑफ चाइना ने बचा रखी थी इनकी मुलाकात कम्युनिस पार्टी ऑफ चाइना से हुई ये रिमोट कंट्रोल से सरकार चलाते थे अगर को 2018 में यही अविश्वास प्रस्ताव आया था उस अविश्वास प्रस्ताव के अंदर जैसे इस बार राउल गांधी ने चिला चिला कर यहाँ पर बात रखी उसी तरह उस समय भी इन्हों ने जोर जोर से कहा कि हिंदुस्तान पहली बार इतिहास के अंदर असुरक्षित है ये बात बार बार कही कि हिंदुस्तान पहली बार इतियास में असुरक्षित है हिंदुस्तान के लिए तो वो लागू नहीं हुआ लेकिन राजिस्तान के लिए वो जरूर लागू हो गया राजिस्तान आज इतियास में पहली बार असुरक्षित है अपराद को भूल गए बिलकुल वहां से तो यात्रा भी निकाली थी 14 साल की वो मासूम बच्ची जिसने इस इस दुनिया को भी नहीं देखा था उसके साथ सामोहिक दुशकर्म हुआ जिन्दा को काटा गया उसको भट्टी में कोईले की बट्टी में डाला गया लेकिन इनकी तरफ से एक टूइट नहीं एक कोई शब्द नहीं ये शरम आने चाहिए इनको दुंगर पर कम नहीं है दुंगर पूर के अंदर है नवी क्लास की शक्षा के साथ पाच लोगा ने दुशकर्म करा लेकिन इनके उजू भी नहीं रहती करोली के अंदर एक एकिस साल की लड़की आप बात करते हैं अगर एमोशन है अगर आप किसी के पिता है तो इस बात को समझेए एकिस साल की लड़की को पहले अगवा करा गया और यहाँ पर आप ही की सरकार के जो मुख्यमंतरी हैं वो कहते हैं कि राजिस्थान के अंदर तो अपराच अगले दिन उसके साथ दुशकर्म हुआ उसको गोली मारी गई और गोली से नहीं मारी तो उसके ओपर एसिट भैका गया एसिट से नहीं मारी तो उसको कुए में डाला गया शरम आरी चाहिए इनको इनके मुक्यमंतरी कहते हैं इनके पार्टी के ये ये जितने भी रेव बिक्टम से आदे तो जूट हैं यहीं नहीं इनके मंतरी सदन कर अंदर खड़े होकर यह बोलते हैं कि हाँ राजिस्तान रेप्स में नंबर वन है और फिर मुड़के बोलते हैं क्योंकि राजिस्तान मर्दों का प्रदेश है और उसमें उनके विधाय था के लगा के हसते हैं यह क्या है कॉंग्रेस का असली चेहरा यह 17 बालतकार हर रोज राजिस्तान के अंदर होते हैं साथ हत्याएं हर रोज होती हैं आप कहा मनिपूर की बात कर रहे हैं आप ही के मंतरी ने वहाँ सदन में खड़े होकर यह बोला कि मनिपूर की तरफ नहीं अपने गरेबान में जहांकिये उसका मंतरी पद छीन लिया गया उसको वह सदन में मारा गया यह इनके असलियत है कॉंग्रेस की यह इनके आपको असलियत बताता हूं कॉंग्रेस की कॉंग्रेस की असलियत और यह आकड़े हैं यह मैं नहीं कह रहा इनके विदायक, इनके विदायकों के बेटे, विदायकों के भतीजे, विदायकों के पीए, उनके उपर दुशकर्म की F.I.R. हो रखी है, यह असलिएत इनकी, लेकिन उनके उपर कोई कारवाई नहीं हो रही, गर्वती, गर्वती महिलाओं के उपर यह जो पैसे बनाते हैं वो इसे ये अपनी जेब भराई कर रहे हैं तुष्टी करण का उधारन तो राजिस्थान के अंदर इतना भद्दा हो रहा है शायद ही किसी भी प्रदेश बारत के किसी भी प्रदेश में हो रहा हो ये चार साल के अंदर दस पुजारियों की हत्या हुई है धार्मिक स्थल ब चलता है उसको तोड़ा जाता है यह है इनका तुष्टी करण एक खास समुदाय के लिए इनकी सरकार वहां पर एक आदेश पारित करती है इनकी राज्य सरकार कि एक खास समुदाय के लिए बिजली कटौती नहीं होगी क्योंकि उनका एक त्योहार है हमें उनसे कोई बैन लगाए गए, पोस्टर्स के उपर बैन लगाए गए, दारा 144 लगाए गई, और यहीं नहीं, भजन कौन से बजेंगे, उसकी अनुमती भी कॉंग्रेस देगी, यह असलियत है कॉंग्रेस की तुष्टिकरण की, उदैपूर के अंदर कनईया लाल की हत्या हुई, नजान की लोग पुलिस थाने के अंदर खड़े होकर, वो खुले हम हिंदूों को दमकी देते हैं, लेकिन इनकी सरकार कुछ नहीं करती, पिए फाई बैंड है, यहाँ पर ग्रह मंत्री जी ने कल बताया है, पिए फाई पूरे राश्ट के अंदर बैंड है, लेकिन पिए फाई र बार की कोई नो कोई एजनसी, कोई नो कोई संगठन, बार की कोई नो कोई एजनसी, कहीं न कहीं न कहीं इनके साथ मिली वी है, मैं तो वापस उसी पे जाता हूँ, क्या M.O.E. हुआ था उस समय चाइना के साथ, जो आज तक भारत को नहीं पता, कहीं न कहीं ने भारत को त दलितों पर अत्याचार बड़ा है बीकरेर के अंदर दलित महिला के साथ दुष्कर्म होता है और उसकी हत्या कर दी जाती है जला और जला के अंदर एक 9 साल के दलित लड़के को मार दिया जाता है क्योंकि वो पानी पीने गया था जमवारामगर्द मेरे अपने संचधिये छ चोड़ा, एक महिला टीचर को जिन्दा जलाए बहां पर ये दलितों के ओपर अथ्याचार ये कर रहे हैं इन्होंने हर तरह से धोका दिया यह अविश्वास प्रस्ताव हमारे सरकार के खिलाफ लाए है लिक पर यह अविश्वास लायग भी नहीं करा, या पत्रकार बैठे हैं, राजिस्तान के पत्रों पत्रकारों को इन्होंने बेखू बनाया, बोलते हैं हम आपकी सुरक्षा के लिए एक अधीनियम लेकर आएंगे, साड़े चार साल हो गए, एक भी अधीनियम नहीं आया, इन्होंने हर तरह से राजिस्तान के साथ इश्वास प्रस्ताब किस के लिए लेकर आएं एक ऐसी पार्टी जिसने जो कहा वो करा एक ऐसी पार्टी जिसने बोला धारा 370 हटाएंगे तो हमने हटाया हमने बोला राम बिंदर बनाएंगे तो हमने बनाया हमने बोला आतंकुवाद को मूत और जवाब देंगे तो हमने हर तरह से उस सरकार के खिलाफ यह अब इश्वास प्रस्ताब लेकर आए हैं मैं इनसे आगरे करता हूँ अगली बार यह गोशना पत्र दे तो उसमें एक स्टार लगाएं वो स्टार लगा के बोले तर्म्स एंड कंडिशन अपलाएं क्योंकि यह जूट बोलते हैं जूट बोलने मैं अभी खतम करता हूँ अपनी बात खतम करता हूँ यह कहकर कि जब जीत न सके बाजी वे हाथ मलने लगे जब जीत न सके बाजी वो हाथ मलने लगे आसमा सी उचाई प्रधान मंत्री मोदी जी और मोदी सरकार के लिए बोल रहा हूं आसमा सी उचाई देख वो जलने लगे अभी अभी तो अभी तो बहुत कुछ तमना है छपपन इंच के सीने में अरे रुकिये बैठिये अभी से आपस में क्यों लटने लगे यह इनके अस्लिए बहुत बहुत धन्यवाद